Hello everyone, welcome back to my channel the Deepika's kitchen. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से एक बार मेरे चैनल पर। दोस्तों, मैं आज आपके लिए बनाने जा रही हूँ लड्डू की एक शानदार सी रेसिपी, जो कि हम बनाएंगे सफ़ेद तिल से, खजूर से और थोड़े से ड्राई फ्रूट से। बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी है दोस्तों ये, आप ज़रूर इसे ठंड में बनाइएगा। मैं अपने चैनल पर आपको ढेरों लड्डू की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, ताकि आपकी जो ये जोड़ों का दर्द होता है, कमर का दर्द, सिर दर्द या माइग्रेन की प्रॉब्लम, ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती है लड्डू को खाने से। तो सबसे पहले मैंने गैस की फ्लेम ऑन कर लिया है और एक पैन चढ़ा लिया है और इसके बाद मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ 250 ग्राम सफ़ेद तिल। इसे हमें ड्राई रोस्ट करना है, थोड़ा सा भूनना है 10 मिनट तक, बहुत ज़्यादा इसे हमें नहीं भूनना है। बिल्कुल इसका कच्चापन चला जाए तब तक ही इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर चला लेना है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है सफ़ेद तिल। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ठंड में इसका सेवन करिए। ये हार्ट डिजीज़ के लिए फ़ायदेमंद तो होता ही है दोस्तों, साथ ही साथ एंटी एजिंग का भी काम करता है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा तो कम करता ही है और मांसपेशियां जो होती हैं हार्ट के चारों तरफ उसे भी सही करता है ये। तो ये देखिए, मैं आपको पास से दिखाती हूँ, ड्राई रोस्ट ये हो चुका है। बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, लेकिन गैस की फ्लेम जो है लो टू मीडियम ही रखनी है। और इसके बाद इसे हमें ठंडा कर लेना है इस तरह से। तो एक प्लेट पर हम निकाल लेते हैं ताकि ये फटाफट से ठंडा हो जाए। तो इसे इस तरह से फैला लेना है और इसके बाद चलते हैं अब हम नेक्स्ट स्टेप पर। तो इस तरह से छोटे-छोटे काट लिया है मैंने खजूर और इसके बाद खजूर को हमने इस तरह से छोटे-छोटे काट लेना है। और सीडलेस खजूर है फ्रेंड्स ये, तो इस तरह से सीडलेस जो खजूर मिलते हैं मैंने वो यूज़ किया है। आप चाहे तो जो गुठली वाले खजूर होते हैं वो भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद उसका जो बीज होता है उसे निकाल लीजिए। तो इसके बाद दोनों चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्सी की जार में पीस लेना है। तो पहले मैं यहाँ सफ़ेद तिल को पीसती हूँ और उसके बाद खजूर को। पैन पर हमने इस तरह से सारे जो पीसे हुए जो सफ़ेद तिल है उसे डाल लेंगे। अभी तक मैंने गैस की फ्लेम पर पैन को नहीं चढ़ाया है। और इसके बाद नेक्स्ट उसी जार में खजूर को भी हमें पीस लेना है। तो तिल जो होता है दोस्तों ठंड में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, इसका भरपूर मात्रा में आप सेवन करिए, इससे हड्डियाँ बहुत मजबूत होती हैं। तो इससे क्या होता है, जो जोड़ों का दर्द होता है घुटने में और इधर उधर कमर में, बहुत सारे जोड़ों के दर्द में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो इसके बाद हमने खजूर को भी पीस लिया और उसके बाद पैन में थोड़ा सा हमने डालना है इसमें घी और इसके बाद कुछ यहाँ ड्राई फ्रूट्स लिए मैंने। मैंने यहाँ किशमिश और बादाम इस तरह से छोटे-छोटे काट लिए हैं और इसे भी इसमें अच्छी तरह से भून लेना है घी के साथ में। चाहे तो आप कुछ और भी ड्राई फ्रूट्स जो आपको पसंद है उसकी मात्रा भी इसमें ऐड कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स सर्दियों में खाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसे आप किसी भी फॉर्म में खाइए या यूँ रॉ फॉर्म में खाइए या इस तरह से लड्डू के फॉर्म में खाइए, किसी भी तरह से खाइए, लेकिन खाइए ज़रूर।
तो इसके बाद अच्छी तरह से इसे भी हम भून लेते हैं और इसके बाद पिसा हुआ जो डेट्स है, यानी कि खजूर, इसमें हम डाल लेंगे। अगर खजूर पीसते समय थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है फ्रेंड्स तो आप एक से दो चम्मच इसमें पानी ऐड कर लीजिए, उसके बाद पीस लीजिए। तो साथ ही साथ सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स करते चले जाना है और ये फटाफट से लड्डू बनने के लिए रेडी हो जाते हैं। तो देख सकते हैं आप इसका कलर भी चेंज होने लगा है। इसका टेक्सचर आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, थोड़ा कलर भी चेंज होने लगा है और बहुत बढ़िया तरीके से इसकी हमें करनी है भुनाई। और इसके बाद ये जो पिसा हुआ सफ़ेद तिल है, इसमें भी इसको ऐड कर लेना है। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से करना है मिक्स और इसे एक डो का फॉर्म आने तक हमें अच्छी तरह से मिक्स करते चले जाना है। तो ये लीजिए, डो का फॉर्म आ चुका है, एक आटे की तरह हो चुका है और ये पूरी तरह से कढ़ाई को छोड़ने लगा है। तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है जब हमारी लड्डू बन जाएगी। तो इस तरह से हाथों में घी या ऑयल जो भी आपको पसंद हो आप अप्लाई कर लीजिए। मैंने यहाँ घी लगा लिया है और इसके बाद मन चाहे शेप के आप लड्डू तैयार कर लीजिए। इसमें बहुत सारे फ़ायदे हैं दोस्तों। सारी चीज़ें जो है ना हमारे शरीरों के लिए बहुत ज़्यादा गुणकारी होती है। हर तरह के दर्द में, माइग्रेन में ये सारी चीज़ें काम आती है। तो अपने अपने पूरे परिवार को ये लड्डू का फ़ायदा दीजिए, खुद भी खाइए और पूरी फैमिली को भी खिलाइए और पूरे साल भर सेहतमंद बने रहिए। मैं अपने चैनल पर आपको बहुत तरह के लड्डुए प्रोवाइड कर रही हूँ अलग अलग तरह के, ताकि हर तरह के लड्डू का आप एंजॉय कर सके और हर तरह के फ्लेवर का मज़ा उठा पाए। ये सिर्फ स्वाद और सेहत दोनों के लिए ये भरपूर है। सिर्फ ये सेहत नहीं देता, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा स्वाद में भी मज़ेदार है ये लड्डू। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये लड्डू की रेसिपी आपको पसंद आएगी। आप प्लीज़ इन सर्दियों में इस लड्डू को बनाकर खाइए और पूरे परिवार को स्वस्थ रखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये लीजिए, इस तरह से हमने सारे लड्डू को बना करके रेडी कर लेने हैं और इस तरह से आप पूरे महीने, डेढ़ महीने तक आप इसे बिना फ्रिज के भी रख सकते हैं स्टोर करके। और हर दिन एक लड्डू खाइए और मैं आपको बोलूँगी इसके बाद आप एक ग्लास या एक कप कम से कम दूध पी लीजिए तो ब्रेकफास्ट इतना बढ़िया हो जाएगा। इसके बाद किसी दूसरे तरह से ब्रेकफास्ट करने अगर आपके पास टाइम भी नहीं है तो भी चलेगा। तो फिर मिलती हूँ दोस्तों एक नई रेसिपी के साथ। इस लड्डू को खाइए, एंजॉय करिए और स्वस्थ रहिए। Bye bye, take care.